हेलो एवरीवन, नमस्कार। हमारे यूट्यूब चैनल में आपका हार्दिक स्वागत है। दोस्तों, देश भर में छठ पर्व की तैयारियाँ शुरू हो चुकी हैं, विशेषकर बिहार और उत्तर प्रदेश में। छठ के इस व्रत को काफ़ी धूमधाम से मनाया जाता है। इस साल का ये छठ पर्व आज से शुरू हो गया है। सिर्फ उत्तर भारत ही और बिहार के में ही नहीं, बल्कि मुंबई और कलकत्ता जैसे शहरों में भी ये छठ का त्यौहार मनाया जाता है। चार दिनों तक चलता है ये त्यौहार। चार दिनों तक चलने वाला छठ का पर्व सबसे कठिन व्रतों में से माना जाता है। छठ के इस व्रत में भगवान सूर्य और छठी मैया की पूजा की जाती है। छठ को सुहाग की रक्षा के लिए भी महिलाएँ व्रत रखती हैं। इस व्रत में महिलाएँ पूजा के समय नाक से लेकर मांग तक लंबा लंबा सिंदूर लगाती हैं और नहाए नहाए खाए से शुरू होने वाले इस व्रत में खरना और सूर्य को अर्घ्य देने के बाद ही ये व्रत खत्म होता है। छठ ही एक ऐसा पर्व है जिसमें ढलते हुए सूर्य को अर्घ्य दिया जाता है। छठ का पर्व आस्था का पर्व है, जिसमें सूर्य देवता और छठी मैया की उपासना की जाती है। छठ में सबसे पहले नहाए खाए, फिर खरना और तीसरे, इसके बाद तीसरे दिन ढलते सूर्य को अर्घ्य दिया जाता है। सूर्य देव के इस व्रत की काफ़ी मान्यता है। छठ पर्व में लगातार दो दिन तक निर्जला उपवास किया जाता है और इस उपवास के बहुत सारे नियम हैं जिनका पालन करना बहुत ज़रूरी होता है। और छठ पर्व का एक ऐसा नियम है जिससे, जिसमें व्रत और पूजा दोनों को ही बहुत ज़्यादा महत्व दिया जाता है। सूर्य की उपासना के साथ छठी मैया को प्रसन्न करने के लिए हर बात का ख्याल रखा जाता है। इस दौरान जो लोग व्रत करते हैं, उन्हें तो व्रत संबंधी कठिन नियमों का पालन करना होता है। साथ ही घर परिवार के अन्य सदस्यों को भी कई बातों का ध्यान रखना पड़ता है। तो कौन सी है वो बातें जानेंगे इससे पहले दोस्तों आपसे अनुरोध है, अगर आप मेरे चैनल पर नए आए हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकन बटन भी प्रेस कर दीजिए ताकि आने वाली वीडियो देख सकेंगे आप सबसे पहले। तो आइए शुरू करते हैं। छठ पूजा में जिन नियमों का ध्यान रखना चाहिए वो ये है कि छठ पर्व में नहाए खाए के बाद घर में मांस, मदिरा का सेवन, ऐसी चीज़ों को घर में लाना अपशगुन माना जाता है। तो इन दिनों में मांस मदिरा का सेवन नहीं करना चाहिए। घर का कोई भी सदस्य शराब या नशीले पदार्थ जैसे सिगरेट, बीड़ी आदि का सेवन भी नहीं करना चाहिए, अन्यथा छठ की पूजा का फल नहीं मिल पाता।
इस दौरान घर में केवल सात्विक भोजन ही बनाएं, लहसुन प्याज का भी परहेज करना चाहिए। घर में जिस जगह पूजा का प्रसाद बनता है उस जगह स्वयं भोजन करने ना बैठें। छठ पर्व के दिन तीन दिनों तक पूर्ण ब्रह्मचर्य का पालन करना चाहिए। किसी के बारे में गलत ना सोच, गलत ना सोचें और किसी पर भी क्रोध करने से, मतलब गुस्सा करने से बचें। किसी की निंदा भी ना करें, निंदा करने से बचें और गलत विचारों पर संयम रखें। व्रत के दौरान तीन दिनों तक कोशिश करें कि रात को ज़मीन पर ही सोएं और बिस्तर बिस्तर का इस्तेमाल ना करें। इन दिनों साफ सुथरे और संभव हो तो नए वस्त्र ही धारण करें। सूर्य को अर्घ देते समय लोहे, स्टील या प्लास्टिक के पात्र का इस्तेमाल करना वर्जित है, इनका प्रयोग न करें। अब जानते हैं कि छठ पूजा में लंबा सिंदूर क्यों लगाते हैं, पीले रंग का। तो हिंदू धर्म में सिंदूर को सुहाग की निशानी माना गया है। विवाहित महिलाओं को सिंदूर का सबसे बड़ा महत्व बताया गया है। छठ पर्व पर भी महिलाएं सिंदूर को अपने नाक से लेके मांग तक भरती हैं। ऐसा माना जाता है कि जितना लंबा सिंदूर होगा, पति की उम्र भी उतनी ही लंबी होती है और तरक्की भी होती है, क्योंकि छठ का पर्व जो है वो छठी मैया से वरदान पाने का होता है। तो इस दिन महिलाएं अपने सुहाग के लिए, उनकी तरक्की के लिए, उनकी सफलता के लिए ये व्रत रखती हैं और प्रार्थना भी करती हैं। तो दोस्तों, कैसी लगी आपको ये जानकारी? वीडियो अच्छी लगी हो तो इसे लाइक और शेयर ज़रूर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। वीडियो को अंत तक देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। मिलेंगे नई जानकारी के साथ, तब तक आप खुश रहें, स्वस्थ रहें। जय माता दी।